मित्रो नमस्कार आवन जो तीश परपाद यूट्यूब चैनल पर आपसे परस्टापी का मित्रों महुथ ही आवस्ट्य को डिमांडेट थापी राहो ग्रह पर मिश्थित बिशार कई बार हो चुका है लेकिन के तुक्रह पर बिशार नहीं हुआ है कई मित्रों ने लिखा कमेंट बाक्ष में भी जिक्यासा रिव्यक्त किया कि गुरुजी पावन जी अन्हाव पर तो बहुत कुछ कहा है आपने के तुपर मित्रों आगे बढ़ने से पहले आपसे आग रहा है कि वीडियो को जरूर कुछ कर दें ताकि हर वीडियो आपके पास पहुंचा जरूर करें तथा सभी जरसक मित्रों को मेरा हार्दी तो काम नाएं धन्यवाद तबको नमस्कार मित्रों आज करता पिक के तुक्रह से संबंदित है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो सिसके सभी मानक पर बहुत कुछ कम कहा गया है लेकिन मानी फर्गी किसना मूर्ती जी अध्यन और सोद के दौरां वह ऐसी जरूर पाए इतना का मेर चिंतन उन्हों नहीं किया उन्होंने कहा है नुट सारी स्टांगर देन अधर प्रेंट अरव और और से जादे सक्ति साली है और इसमें ज किया गया जोति सास्तर में के तुको कुछवत कहा गया अर्था मंगल के समा लेकिन मंगल के मुकाबले यह अधिक अधिक करा करा हो मंगल से लीए के इसके पर्भाव और सुभाव और ब्यापक बिचा यह इसका टापिक है तो भाव गुण और प्रभाव पर व्यापक विचार यहाज का टापिक है तो मंत्र तंत्र साधना करीत प्रश्चा का दर्सक है अथाज जिसके पाच्वे और नौम अस्थान से केट रिलेटेड होता है वह लोग मंत्र तंत्र साधना के छेतर में उतरते हैं केट का प्रभाव में पुचा का माना गया के राह को सांफ का मुख और केट को पूछ माना है नौ … हमांता है पूछ में सकती होती असनी का परतीक है कि सो इस तरह से में बिष्पिभ already in की वाधों को बादा कर में की पर्विटी जादे हो ती अजीग प्रकार की बीमार्या भूसी आथों को निहार ना मांसिक भीमारी असे नहीं है ताभनाने वाली विमारी और मांत्र थंत्र साधना तरश्या इससे रिलेटेड विमारियां होती है बीमारियां जो है यह तवचा कोड भगंदर जैसे बेदना दायक बीमारी होगा तवचा की बीमारी कोड भगंदर कैंसर यह जाने बेदना दायक बीमारियां असाहे होती है और कारोबार क्या है आपको बताया है कि कौन सी बिधा अपनाई जाए कौन सी पैथी अपनाई जाए पंचय मर्स्थान के सब लाड़ को देख करके उसमें के मैंने अलवेद ही बताया है तो आइवेद के बाएद मंस्तं से जुड़े साधम साहित धर्म गरंथ गुप्त जारी तांत्रिक जोतिसी यह से ढके साथ माइशे और उसके सात भी इस जो है जिसक्रह से संबंधित ऊन्ही निप uns जो समन सबनाने थे अरा आगे हम बढ़ते हैं होतीा आतुम से ंकारी दे रोए रहा है प्रिश्टी ने बताया है कि केत उपर जिस ग्रह की द्रिश्टी होती है उसके सारे कुरों को ले लेता है सबसे पहले उसका प्रिश्टी का मतलब राता है यूति हो जिसके योग में हो तीसरे नमबर पर जिसके नचात्र में है उसके सारे फ़लों को देता है करना हो तो भूक आसानी से नहीं होता बहुत आयामिक्षा है अगर पंचंप में में दो पांच ग्यारा नहीं आया अधिया अग्याण प्रभाव को लेका चलता है इसमें आस्वस्त हो जाना जाए किसी किया कि माध्यम से उभाव इसमें आ अब जैसे बर्तमान में के प्रभाव गूर और कारोबार के बारे में हम दिक चर्चा किया लेकिन हम यह बताना चाहेंगे करना हो रहा हुआ है कोई माउं का कार्जेश होता है यह लित्रों यह कुदाहरण कुंडली है हमने मान लिया या तुराई दोहजार अखारा आ जहीं दिन है और नो बज़ के बीस एम पर कोई बच्चा पैदा कोई जा तक आया इस पिर सभी तो उसकी कुंडली क्या होगी उस वाशी अस्तान पर चेंग लंगन की होगी क्रहों की इसती तरह से है यह फिर अब में तो इसमें के लिए क्यों यह अफ्षा हुआ है क्यों लेकिन अपने के लिए अब देख लिए ये तु मकरणास ने अब आपको यह देखना है कि निकिन ग्रहों का प्रभाव हमने पहले कहा है कि जिस ग्रह की द्रिष्टी में अब के देखिए पंचम अस्थान लगन कुर्गरी से देखी जाती है कि चट्वें अस्थान पर है तो चेज पर द्रिष्टी है बुद्ध को अब देख लिए बुद्ध साथ सब्सक्राइब है और पांच अंसका अंतर है द्रिष्टी साम में है अंस सामेता है तो बूद्ध का प्रभाव है इसना से सबसे पहले बूद्ध का फंदेगा के दूसरी इसनी के तुमंगल के साथ है यूथ ऑगन के भी अंसों को देख लिए मंगल मकर में 14 अंस पर बैठा है और तो दो अंस की दुरी पर है अथार मंगल का फंद दूसरे नंपर अब इस तरह से बूद्र मंगल और चंद्रमा का फ़ल देगा यह तो बैठा हुआ है सनिष्ट्र के घर भी इस नाते चंद्रमा का भीप्षट देगा और अपने भी जिस नशत्र में बैठा आज ऐसे है जिस तरह से आप निकालते हो सिग्निफिकेटर उसका भीखते है अब केट देखिए केट को साधारण तरी कैसे अगर सिग्निफिकेटर निकाला जाए तो के तु समय बैठा हुए आप पंच्य मस्थाम में देख लिए और सब्सक्राइब कर देखिए तो केट जो है पांच्य सब्सक्राइब कर देखिए लेकिन ग्रहों का प्रभाव है विष्टी के नाते बुद्ध का विच्टी के नाते मंगर का सब्सक्राइब का बिच्टी सब्सक्राइब करें कि它 cdkonkt एक विए का मुन योज पाँज़ में रखिए इंडदा यह चिहां कि यहां रखते हैं जो के इसे संबंदित हैं तृष्टी बुद्ध की है युथी मंगल की है रास्ते निच्छे अथाथ के साथ यह सारे ग्रह जो हैं पांचो जिन भावों के सिग्निफिकेटर हैं तार्जेस हैं में पिक भाव में बहुत ही श्रांगे नाज़ाक दिया है और के वह को हमने बताया वहने बताया है यह हैं कि अंध। इसको समझ गए होंगे नेरे आज़ाइकोप टाफी लंब हो रहा है जना आज आज-च्तवकोनिक खटम कर्टेए हैं आप सबको बहुत बहुत धन्यमाद, नमस्कार, सुख काम दाएं